रोटी, कपड़ा और मकान के बाद में इंसान को सबसे ज्यादा जरूरत होती है तो वो होती है अपने घर की। और घर का सपना इंसान बचपन से ही देखता है। क्या आप भी अपने घर का सपना देखते हो? तो ये बहुत अच्छी बात है। घर लेना आपकी जरूरत ही नहीं बल्कि आपकी इमोशनल जरूरत भी है। तो जब भी हम घर लेते हैं तो घर में लेना पड़ता है साथ में लोन, और लोन पे चुकानी पड़ती है किस्तें, जिसमें जुड़ा होता है इंटरेस्ट, और ये इंटरेस्ट हमें बहुत दुख देता है। और साथ ही हम किसी भी तरह से चाहते हैं कि हम इस इंटरेस्ट को कम कर दें या हमारा लोन का टेन्योर कम हो जाए। तो आइए आज हम देखते हैं वो कौन से तरीके हैं जिसमें हम अपने लोन को कम भी कर सकते हैं, दूसरा कम समय में चुका सकते हैं, या फिर अपने लोन को इंटरेस्ट फ्री कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम आगे चलें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको लेके आएंगे हम और भी। सपोज आपने 10 लाख का लोन लिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट 9% है, लोन टेन्योर 20% है, और इस समय आपका इंस्टॉलमेंट क्या आनी चाहिए हम कैलकुलेट करते हैं। तो 8,997 रुपए आपकी इंस्टॉलमेंट है। टोटल पेमेंट होगा 21,59,000, टोटल इंटरेस्ट पेमेंट होगा 11,59,000 और एनुअल पेमेंट होगा 1,07,000 या 1,08,000 राउंड फिगर में कर लेते हैं। अब यहां आप क्या देख रहे हैं कि टोटल इंटरेस्ट पेमेंट है 11,59,000, जबकि आपका लोन अमाउंट था सिर्फ 10 लाख रुपए, यानी कि इंटरेस्ट ज्यादा है, लोन कम है। तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं, हमारे इंस्टॉलमेंट का जो अमाउंट है उसमें एक हजार रुपये पर मंथ एक्स्ट्रा पेमेंट कर दें। यदि हम एक हजार रुपये पर मंथ एक्स्ट्रा पेमेंट करते हैं तो वो आपको ध्यान होगा कि इनिशियली जो इंस्टॉलमेंट जाती है उसमें इंटरेस्ट ज़्यादा जाता है और कम जाता है आपका प्रिंसिपल। लेकिन यदि आप एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे कर रहे हैं तो वो डायरेक्ट आपके प्रिंसिपल से कम होगा। तो हमारे फिगर में देखिएगा कितना डिफरेंस आता है। इसको हम फिर से कैलकुलेट करते हैं। तो आपने पे क्या किया, 8,997 प्लस 1,000 यानी कि लगभग दस हज़ार रुपये। और यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको टोटल इंटरेस्ट पेमेंट करना होगा सिर्फ और सिर्फ आठ लाख पचपन हजार रुपये। आपका लोन अमाउंट कितना है, 10 लाख रुपए। पहले आपको इंटरेस्ट 10 लाख से ज्यादा पे करना था, अब आपको सिर्फ एक हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करने से इंटरेस्ट आपको आठ लाख पैंसठ हजार रुपए ही पे करना होगा। और इस तरह से आपका टोटल लोन का पेमेंट चौवन महीने जल्दी हो जाएगा, यानी कि 20 साल का लोन साढ़े चार साल पहले हो जाएगा, यानी कि साढ़े पंद्रह साल में पेमेंट हो सकता है और साथ में आपके पैसे भी बचेंगे। सपोज आप एक हजार रुपये पेमेंट नहीं कर सकते हो, पांच सौ रुपये ही एक्स्ट्रा पेमेंट कर सकते हो, तो भी आप ये कैलकुलेट करेंगे आपका लोन अमाउंट जो 10 लाख रुपए था उसके अगेंस्ट में इंटरेस्ट नौ लाख इक्यासी हजार रुपए पेमेंट किया है और ये 31 मंथ अर्ली पेमेंट हो जाएगा, एक लाख सतहत्तर हजार रुपए इंटरेस्ट की सेविंग भी हो जाएगी। लेकिन हम दोबारा से कैलकुलेशन पर आते हैं और हम कुछ भी एक्स्ट्रा पे नहीं कर सकते हैं। तो आपने क्या देखा, 997 यानी कि लगभग नौ हजार रुपए पेमेंट करना पड़ रहा है एक्स्ट्रा, और आपका इंटरेस्ट कॉस्ट है ग्यारह लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड, लगभग हम राउंड फिगर कर देते हैं ग्यारह लाख साठ हजार रुपए। हम क्या कर सकते हैं, इस नाइन थाउजेंड रुपए मंथली इंस्टॉलमेंट के साथ में एक हजार रुपए महीने की एस I P start करते हैं, जो हमें देता है पंद्रह परसेंट सालाना रिटर्न। तो हम चलते हैं नेक्स्ट स्क्रीन पर। तो ये आ गई है एसआईपी कैलकुलेटर। आपने प्रेजेंट कुछ नहीं पे है, एसआईपी कर रहे हैं हम सिर्फ एक हजार रुपए पर मंथ की, और इसकी फ्यूचर वैल्यू हमें जानना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट पंद्रह परसेंट एनुअली, पीरियड बीस साल यानी कि दो सौ चालीस महीने, मंथली कंपाउंडिंग। तो आप देखते हैं इसकी फ्यूचर वैल्यू क्या हो जाएगी, पंद्रह लाख पंद्रह हजार रुपए। तो इसका मतलब आफ्टर एप्रिसिएशन आपकी टोटल फिगर हो गई पंद्रह लाख पंद्रह हजार रुपए, जबकि आपने एक हजार रुपए पर मंथ के हिसाब से दो सौ चालीस महीने में दो लाख चालीस हजार रुपए पे किया है, यानी कि पंद्रह लाख पंद्रह हजार में से दो लाख चालीस हजार रुपए कम करते हैं तो हमें बेनिफिट हुआ बारह लाख पिचहत्तर हजार रुपए का। दूसरी तरफ हम क्या देखते हैं, हमारे लोन पर हमने चुकाया था ग्यारह लाख साठ हजार रुपए, जबकि हमें मिला है बारह लाख पिचहत्तर हजार रुपए, कुछ एक लाख रुपए एक्स्ट्रा भी मिल गया है। तो ये मान लीजिए कि रजिस्ट्री भी फ्री हो गई। कैसी लगी ये ट्रिक और आप इसमें किस ट्रिक में जाना चाहेंगे? क्या एसआईपी में जाना चाहेंगे जहां हम टारगेट रिटर्न पंद्रह परसेंट कर रहे हैं, या बिना रिस्क लिए एक हजार रुपए एक्स्ट्रा पेमेंट करके चार साल पहले अपनी लोन की इंस्टॉलमेंट को पूरा करना चाहेंगे और साथ में पैसे भी बचाना चाहेंगे? जरूर कमेंट कीजिएगा। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना न भूलें। All the best and happy investing. मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.